भोपाल से ही खबर, जहां स्वामी रामभद्राचार्य, जगत गुरु स्वामी रामभद्राचार्य प्रवास पर भोपाल पहुंचे, जहां हिंदू एकता महाकुंभ का आयोजन किया जाएगा। प्रेस कॉन्फ्रेंस उनकी ओर से की गई थी। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ये कहा कि 13 से 15 दिसंबर के बीच धर्मनगरी चित्रकूट में आयोजन होगा। 15 दिसंबर को संघ प्रमुख मोहन भागवत का उद्बोधन होगा। तो सभी शंकराचार्य समेत एक सौ पैंसठ संतों का यहाँ समागम होगा।
जगत गुरु स्वामी रामभद्राचार्य जी हमारे साथ हैं। सर, महाकुंभ का आखिर क्यों आयोजन करना पड़ा? हिंदू खतरे में है क्या?
नहीं, पर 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 हिंदुओं को संकट, हिंदुओं पर संकट पड़ रहा है।
कैमरा पर्सन सुरेश कटियार के साथ दुर्गेश गुप्ता, स्वराज एक्सप्रेस, भोपाल।
खतरे में नहीं हिंदू तो संकट में है, उसका समाधान करना चाहिए। जब मठ मंदिर तोड़े जाएंगे, धर्मांतरण हो रहे हैं खुलेआम, हम क्या करें? लव जिहाद के नाम पर हमारी बेटी बहुओं को फंसाया जा रहा है, जनसंख्या पर संतुलन हो रहा है, पर्यावरण हमारा दूषित हो रहा है, गोवध बंद नहीं हो रहा है। इसे अब, अब हिंदू जब एक होगा तो सरकार को भी अपनी बात मनवाएगा और जनता से भी अपनी बात मनवाएगा।
संघ प्रमुख इसमें शामिल हो रहे हैं, बीजेपी के बड़े नेता शामिल होंगे, विपक्ष को, विपक्ष से कोई क्यों नहीं है सर?
किससे कहा आएंगे? मैंने न्योता सबको दिया है।
यूपी चुनाव से पहले सर ये इस तरीके का आयोजन कहीं राजनीतिक
मैं नहीं, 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 मैं आपको बहुत विनम्रता से कह रहा हूँ, ये हम बहुत पहले करना चाह रहे थे, पर कोरोना ने बहुत नुकसान कर दिया हमारा। थोड़ी सी राहत मिली तो इससे हमने सोच लिया।
मोदी सरकार में क्या लगता है सर, हिंदुओं का क्या लगता है?
अच्छा है,
राम मंदिर भी बन गया है, अब क्या आपको जरूरत पड़ रही है इस तरीके से महाकुंभ?
अभी मेरी बहुत ज़रूरतें हैं। राम मंदिर के बाद अभी हम चाहते हैं कि गोवध बंद हो जाए, हिंदी राष्ट्रीय भाषा हो, रामचरितमानस राष्ट्र ग्रंथ, रा-, रामचरितमानस राष्ट्र ग्रंथ हो, हम म-, काशी मथुरा भी हमारी छूट जाए, काशी में ज्ञान मन-, ज्ञान वापी पर जो मस्जिद बन गई वो हमारी सम-, समाप्त की जाए, हमारी मथुरा श्री कृष्ण भू-, जन्मभूमि हमें दे दी जाए। हमारी सब अपेक्षाएं हैं।
तो ये थे जगतगुरु स्वामी रामभद्राचार्य, जिनका कहना है बहुत सारी अपेक्षाएं हैं, हिंदू राष्ट्र बनाना है, इसी को लेकर इस तरीके का महाकुंभ का आयोजन किया गया है। इससे राजनीति से किसी का लेना देना नहीं है। कैमरा पर्सन विजय सेजकर के साथ आकर्ष शर्मा, Bansal News, भोपाल।